नमस्कार। इस वीडियो में हम बात करेंगे GST में जो समन इशू करने का प्रोसेस है और समन इशू करने के बाद जो जिस व्यक्ति को समन इशू किया जाता है उससे स्टेटमेंट दी जाती है, उससे कुछ डॉक्यूमेंट्स मांगे जाते हैं, उन डॉक्यूमेंट्स का सबमिशन होता है। फिफ्टी थर्ड GSTCouncil meeting के बाद इस सेक्शन के अंदर काफी इंपॉर्टेंट चेंजेस को रेकमेंड किया गया और अब जब ये बजट आया है तो finance बिल के अंदर GST में समन को लेकर काफी बड़े चेंजेस प्रपोज किए गए हैं। अभी ये finance बिल है, अभी एक्ट नहीं बना है, लेकिन जब ये एक्ट बनकर नोटिफाई हो जाएगा तो वो चेंजेस एक्चुअली एनफोर्स हो जाएंगे, इंप्लीमेंट हो जाएंगे। अब मैं आपको बता रहा हूं कि GST में समन को लेकर क्या बड़े चेंज किए गए हैं। फ्रेंड्स, समन जो है वो इशू किया जाता है जब GST डिपार्टमेंट को किसी व्यक्ति की स्टेटमेंट लेनी होती है या फिर कुछ इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट उनसे मांगे जाते हैं। ये एक लीगल प्रोसीजर होता है। जो ओल्ड पिनल लॉज थे, सीपीसी में की बात करूं, सीआरपीसी की बात करूं, तो वो उनके अंदर भी गवर्न होते थे। यानी नॉन compliance अगर कोई व्यक्ति समन का करता है तो डिपार्टमेंट उसकी कंप्लेंट मजिस्ट्रेट को करता है और उसके बाद उस व्यक्ति को पिनलाइज किया जा सकता है। अब बदलाव ये किया गया है कि सेक्शन 70 के अंदर एक क्लॉज इंसर्ट किया गया है 71A, यानी सेक्शन 71 के बाद सेक्शन 71 कैपिटल ए इंसर्ट किया गया है और उसमें यह कहा गया है कि जिस व्यक्ति को समन इशू किया गया है या तो वो पर्सनली अपीयर हो सकता है या फिर ऑथराइज्ड रिप्रेजेंटेटिव को भी भेजा जा सकता है। और ये इतना करने से एक बहुत बड़ा बदलाव, एक बहुत बड़ा रिलीफ उन लोगों को मिलेगा जो एक काफी बड़ा ऑर्गेनाइजेशन रन कर रहे हैं। मल्टीनेशनल कंपनीज के सीएफओ, सीईओ, डायरेक्टर्स, एक पैन इंडिया लेवल पे जो IndirectTaxes को मैनेज करते हैं, मैनेजर्स हो गए, वो किसी थर्ड पर्सन को ऑथराइज कर सकते हैं जो डायरेक्टली GST को डील करता है। या फिर कई बार क्या होता है, जो किसी प्रोप्राइटरशिप कंसर्न के जो ओनर्स होते हैं वो भी इतने फ्लुएंट नहीं होते हैं कि उनको IndirectTaxes की समझ हो, GST के इनपुट tax क्रेडिट के प्रोविजंस की समझ हो। तो ऐसे में हम भी काफी डिफिकल्टी फील कर रहे थे जब हम किसी क्लाइंट की स्टेटमेंट करवाते थे तो वो जो टेक्निकल क्वेश्चन हमसे पूछते थे उनके पास जवाब होता नहीं था और वो अलाउ नहीं करते थे कि Chartered Accountant या एडवोकेट स्टेटमेंट लेते वक्त उनके साथ बैठें। ऐसा ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट ने भी कहा कि डिपार्टमेंट चाहे तो उनको मना कर सकता है, स्टेटमेंट ली जा सकती है सिर्फ अकेले उस व्यक्ति की जिसको समन किया गया है। Chartered Accountant, एडवोकेट एक विजिबल डिफरेंस पे बैठ सकते हैं, लेकिन ना तो वो उसको इन्फ्लुएंस कर सकते, ना ही वो उसको कुछ डिक्टेट कर सकते, सिर्फ वो देख सकते हैं। एक ट्रांसपेरेंट या तो मिरर हो सकता है यहाँ जहां पे एक ट्रांसपेरेंटली उनको देखा जा सकता है, लेकिन उनको उनसे बात नहीं की जा सकती, उनको देखा नहीं जा सकता।
तो फ्रेंड्स, इस सेक्शन के बाद समन की जो proceedings हैं उनके अंदर काफी बड़ा बदलाव आने वाला है। तो जैसे ये नोटिफाई होता है, इस सेक्शन का, इस सेक्शन का एक्चुअल में एनफोर्समेंट शुरू हो जाएगा। तो फ्रेंड्स, ये काफी इंपॉर्टेंट अपडेट थी जो GSTCouncil मीटिंग के बाद हमारे सामने आई है। Thank you very much for watching this video.